उन्य योग मनुति हुआ आज हम लोग पढ़ेंगे कि वेक्टर का क्रॉस और डॉट मतलब सदेशे का गुड़ाद फ़ल पढ़ेंगे आज नई और यह किया नोग इसमें कैसे गुड़ा होता है स्वाइश को पढ़ें प الخतनद पहले हम लोग गुड़ा करना सेख चुके हैं 2 x 4 is equal 8 होता है यह वाला गुड़ा हमको पता है ठीक है और a x a is equal a square होता है यह हमको पता है इस तरह से अगर हमें सारे जो बेसिक गुड़नफल है वोगर हमें संके पता है तो वेक्टर जो हमने नया अपने में टॉपिक एकंक्लूड किया और इसको पढ़ा है तो वो कैसे गुड़ा होता है ठीक है जो गेर से अभी तकक हम लोगों लेक्क्टर को अड करके देखा कि एड कैसे करते हैं तो अड करने की जो घोने पर यह फिर फाइफ आड़ता फाइफ वालग दोनुस एक्वली आड़े जैसे हम लोग आड़ करना सीखते हैं बच्पन में टू प्लस त्री इसको भी आड़ कर सकते हैं ठीक है ऐसे सब्स्ट्राक्ट करना हम लोग ने सीख चुके हैं अब हम लोग इसमें देखिंगे कि गुड़न फल तो हमने कोई दूस पर दिश् делает कोई दूस अमारे पास पहला सथी में इसे आप कि सिर्फिर अडियर्थ में लेक्शन न चाहते India देखिंगे हमारे पासे सदिस है एक जी इसकी सुद्वर को हिसकी डारेक्शन एधर हमने गुड़ा करना है तो हम गुड़न फल दोनों थरम से एक साथ ही पढ़ेंगे यह पहला वेक्टर है और यह एक वेक्टर है हमारा ऐसे ले लो यह वेक्टर है बी यह वेक्टर हमारा ए है और यह वेक्टर है बी यह स्पेस में कहीं भी थे यह वेक्टर यहां पर था और यह वाला वेक्टर यहां पर था इन दोलों की बीच के एंगल हमने माल लिया ठीटा है यह इंगल ठीटा हमने माल लिया क्रॉस करने के दो तरीके होते हैं एक आप लाइन टू-Lाइन क्रॉस करें ऐसे ठिक है ऐसे करके जश्ट ऐसे कुड़ा कर दो उसके बाद परफेंडिकुलर क्रॉस कर दो तरीके हम सिखेंगे तो पहला तरीका क्या है अब हम scalar अगर हम निकालेंगे तो scalar में क्या होता है scalar एक ऐसा cross होता है जैसे हम परने की example समझते है तो मैं पता है कि दूरी कैसी quantity होती है scalar और work कैसी quantity होती है scalar ठीक है जबकि force कैसा होता है vector कारी जो है हमने बोला हमने काम किया क्या हमें direction बोलनी पड़ती है नहीं न हमने 20 जूल work किया तो यह energy यह सभी कैसे form है scalar ठीक है तो scalar के लिए अगर हमने work किया है तो हमारे पास हमने मान लिया कि यह की गुटका है इस गुटके को हमने surface पे ऐसे रखा और इस पर force लगाया left side में तो यह sleep होके यहां पर आगया हमने इस पर कार किया तो हमने जब इसको यहां से यहां तक displace किया इसकी विस्था इसको यहां से यहां तक लेकर किया है तो इसने कार किया यह कैसा कार है अगर हम इसको ऐसे पकड़ के उपर उठाते ठीक है तो देखो हम इसे slip करना है यहां से यहां displace करना है ऐसे करके तो मैं इसके force किदर लगाना पड़ेगा इसकी line में ऐसे अगर इसको आगे बढ़ाना है तो इसको force आप कहां लगाएंगे इसकी line में ऐसे example समझो train अगर train का जो आगे का engine होता है वो आगे का engine कि बीच में लग जाए तो ट्रेन अगे बढ़ पाएगी नहीं और ट्रेन का इंजन यहां लगा है तो सारे के सारे डिब्बों को खीच लेता है यह कैसा multiplication है स्केलर और अगर यह train के डिब्बा ऐसे उपर लग जाए बगवान के पाश जाना हो तो तो यह उपर लेके जाएगा इसको उपर लेके जाएगा यह कैसा सब्सक्राइब मुल्टिप्रेशन है वेक्टर दोनों में डिफरेंस समझ लो पहले चोड़ा सा डिफरेंस था यह अभी मैं इसका एक और ग्जामपल बताऊंगा फैन का यह अब हमने क्या किया हम इन दो में से किसी कभी फैक्टर निकाल सकते हैं फैक्टर निकालने का मतल बनाना ठीक है हमारे पास एक वेक्टर दिया है यह यह मारे एक वेक्टर है ए और यह इसके कोडिनेट से यह एक्स वाइश से कोडिनेट है तो यह इस ए का हमने परिमार रख दिया फाइफ फाइफ यह फाइफ किस डिरेक्शन में है यह इस्ट वैस्ट नॉर्थ और यह साउथ ठीक है आप से कोशन पूछा गया कि यह एक वेक्टर इधर जा रहा था जिसका मैगेजूट फाइफ है वो किधर जा रहा है इस्ट और न फैसे सब्सकीतब्पी जो लाइन्स होती है यह है यह इस्ट यह वेस्ट रिए क्या बनेगा वेस्ट इस्ट यह इस्ट वेस्ट है कि कै यह यह इस्ट विस्ट ऑस्वेस्ट के नॉड है नॉर्थ पेस्ट तर्शावा यह बनेगा हमारा को सी व Intra doc nier की अधर धुर्या कस पूर्वा उत्तर्व में जा रही थी तो इसका मतलब क्या है यहां से 45 जाएगी यह भी याद रखे एक छोड़ी सी बात है तो इसको हम क्या बोलते है इस्ट नॉर्थ या नॉर्थ इस्ट पूर्व उत्तर या उत्तर पूर्व में जा रही थी जब दोनों एक साथ लिखे हो ुए इसका मतलब किया वीच में जा रही है यह है उत्तर यह दख्ष्ध रख्षिम् डबल्यू और डबल्यू एन यह पश्चिम है पश्चिम उत्तर में जा रही है या उत्तर पश्चिम में जा रही है यह यह पश्चिम दच्छड में जा रही है और दच्छड पश्चिम में जा रही है यह पूरब दच्छड में जा रही है दच्छड पश्चिम में जा रही विगे रोगे ना last okay इतना हो गया कर इतना क्लियर ना ठीक है आपने यह कोशन समझ लिया इसके आगे कर देखिए अब इसने पूछ लिया कि बताईए कि आप यहां जा रहे थे नौर्थ उत्तर पूरू में जा रहे थे आप उत्तर पूरू में तो आप पूरूम में कितना थे, पूरूम में कितना थे, पूरूम में कितना थे आप, यह पूछा जाएगा, तो इसका कॉम्पोनेंट बनाएंगे हम, यह हो गया हमारा ठीटा, यह तर की तरह कितना हो जाएगा, एक कॉस्ट ठीटा, इस डारेक्शन में कितना हो जाएगा, ट्राइं B C ABC में तहीड़ा लगा इस triangle में baş करा बगाने पर क्या आएगा नहीं को सिन एक जाएगा और ये कितना आजाएगा कौ 1 टी तर को कि एक यह वसरिय पूरेंट एकुरी प्रीजैने प्रेजिटके कि वो एक्स डाइक्शन में कितनी दूर गया है वाई में कितनी दूर गया है ये इसका मतलब है ये इसका रूल है ठीक है और इसे हम क्या कहते हैं कॉम्पोनेंट करना कॉम्पोनेंट करना तो इसे कहते हैं वर्टिकल कॉम्पोनेंट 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 आप ऐसे किसी का बना सकते हैं यह हमने लिया यह यह 45 एंगल था और यह इसका नाम ने आर रख दिया तो इस डियरेक्शन में से फ्रक्षा फिर से अग एक्यांपल चोटा सा है यह थीड में तो इस डिरेक्शन में पौं सा कॉम्पोन हिंकर इसमें कॉन सा लगी का प्सामझे जिस एंगल में थीड अपर है उस एंगल में पो यह आर दिया है तो इस वाले यह बक्षक इह बना तोटल 90 है यह है ये कितना बचेगा? 90-ख़ीटा बचेगा अब अपना रूल लगाएज फिर से जेगे समारा रूल था वहीं हाई सबlorत है जो हमने बताएं यहां पर यह क्या होता है आर कॉस शिटा होता है आर कॉस 90-ख़ीटा कितना हो गया और वोगिया न ऐसे कितना हो जाएगा भुज़टी है नहीं हो फिर इकितनी कि टो तो यह तमिस्ट रियॉट स्थी आ इसे तो कमपोने निकालो इस या लगिंद यूज टो तो नंद नेका लो तो दहरार हमारा B है यह B यह इस सर्फिस से ठीटा एंगल पर था आप इसके कॉंपोनेंट निकालिए तो कैसे निकालेंगे इस डारेक्शन में इसका हो जाएगा बी कॉस्ट ठीटा और जस्ट इसके पर्पेंडिकुलरिद है यह कितना हो जाएगा 20 जीटा यह तो कॉंपोनेंट है तो हमने यह कॉंपोनेंट निकाला इसका तो हमने इसका कॉंपोनेंट निकाला इस डारेक्शन में यह हमारा एक कॉंपोनेंट निकला इस डारेक्शन में यह क्या निकलेगा यह इदर बी कॉस्ट ठीटा और इधर क्या जाएगा यह गया बी साइन ठीटा ठेक है यह गया इतन अब देखो जरा यह हमने सिर्फ b को resolve किया है अभी हम a को भी resolve कर सकते हैं अच्छा अब यहाँ पर देखो यह हमारा vector थोड़ा बड़ा था यह a vector है और यह b vector है दोनों एक direction में हैं अब इसे हम cross कर सकते हैं vectors को cross करने के लिए मापस दो rule है पहला rule क्या है dot rule दूसरा rule है cross rule तो यह dot वाला rule है अगर हम एक तीर यहां से मारे दूसरा ते फिर इसी को पर मार दे है ना तो हम क्या बन जाएंगे द्रोनाचार बन जाएंगे हम फिर ठेक है यह origin बन जाएंगे तो हमने एक यह तीर चलाया पहले और दूसरा चला दिया यह इसी के just line में तो इस वाला यह वाला dot होगा इस dot को हम क्या बोलते हैं स्केलर कि मल्टिप्रिकलेशन ठीक है तो यह कौन सा है अधिस गुड़न फल इसे क्या कहते हैं अधिस गुड़न फल ठीक है अधिस गुड़न सब्सक्राइब तो इधर देखो इस डार्यक्षन में अधिस गुड़न फल कितना आएगा ए पहले से था हमारे पास तो ए और बी का हम क्या कर रहे हैं अद्विस गुडणफल कर रहे हैं और स्की वैल्यू कितनी आई है दूब कॉस्छ सचीटा इसी भी कॉस्छीटा सब्सक्राइब यहां पर यहां पर resolve करके भी एक formula बना सकते हैं बिल्कुल बनाईए कैसे बना सकते हैं यह मारा formula आ गया इस formula को आप समझ गये हैं इसको अटा दीजिए राइकमेट के लिए अभी हमने क्या किया था अभी हमने सिर्फ B को Resolve किया था ठीक है ये भीटा दीजे यहां से अमारे पास देको इतने है अब हम A को Resolve करेंगे एक-एक Component बनाएंगे देखो A से ठीटा एंगल दिया हुआ है एक उसका Component का तो उसके दो Component बनेंगे पहला component कहा जाएगा एक component जाएगा इधर ठीक है देखलो ये middle में है middle में resultant होता है theta के बाद में दिया है तो इहर कौन सा रेक्टर आएगा a sin theta a sin theta आएगा और इधर कौन सा component जाएगा a cos theta ठीक है अब देखो दोनों तीर एक दिसा में है तो यह वाला जो गुणन फन होगा उससे क्या कहेंगे हमने इसका नया नाम दे लिए आज के बाद से किसको आज के बाद से हम लोग a.b तो यह वाला एक है और कि यह वाला है अब देखो यह पर प्रपेंडिगुलर है कि नहीं है है तो यह वाला जो जो क्रॉस होता है वो यह वाला क्रॉस है एक क्रॉस बींटो साइन ठीटा है ठीक है और यह वाला जो क्रॉस है यह वेक्टर होता है यह वाला स्कैलर होता है स्कैलर क्रॉस अच्छा हमारे पास फॉर्मला बन चुका है अब हम इसी कंडिशन पर आते हैं यह वाला स्कैलर के ल विसकोल A mod B mod, cos 0 degree और cos 0 की value 1 होती, ठीक है, तो ठीक है, यह vector A इस direction में है, दूसरा vector इस direction में है, दोनों की भी इसके angle 0, 0 angle के लिए हमारे पास formula क्या निकला, A dot B is equal A mod B mod, ठीक है, ठीटा as equal 90 कर दो, तो cos 90 की value कितनी होती है, 0 तो यह पूरा खतम हो गया, कितना बचाँ, a.b is equal 0, ठीक है, फिर 180 कर दो, तो यह negative हो जाए, यह तो basic conditions है, a.b is equal minus का a mod b mod, ठीक है, इतना clear, आप देखो, अब इसका जो हमारे पास, जो हमारे पास formula निकला था, condition आप लोको ने देख लिए है, इस condition के according, अगर हम इसे आगे solve करना चाहें, तो हम क्या कर सकते हैं, यह आपको समझ में आ गया, मैं इसको भी साब करें दे रहा हूँ, अगर हमारे पास इसको छोड़के, इस condition को छोड़के दो questions दे दिया, या हमने माल लिया हमारे पास, यह दे दिया, unit vector, unit vector a, तो हमारे पास unit vector दे दिया, तो a is equal दे दिया, 2i plus 3j plus 5k, ठेक है, और b is equal दे दिया, i plus j plus k, तो a dot b निकाल लिए पहले हम, तो a dot b निकालने का तरीका बताई है, तो क्या करते हम, i को i से dot करेंगे, j को d से dot करेंगे, k को कैसे, क्यों, क्योंकि दोनों इस direction में होंगे, ऐसे करके, तो इसके लिए जो हमें dot निकालने का तरीका है, वो कैसे निकाले हम, ठीक है, यह हमारा question था, अभी, बट इस question को, अगर हम, unit vector हमें cross करना नहीं आता है, तो हम कैसे करेंगे, तो मारे पास unit vector दी हो गए, यह i का unit vector है, और यह दूसरा i का vector है unit, दोनों की सीटा एंगल था, अगर दो i हमारे साथ एक ही साथ में है, यह i एक दूसरा i, दोनों आई है, दोनों की direction कितनी है, जिरो डिगरी, सेम डिरेक्शन है, एंगल कितना है, जिरो डिगरी, तो हमारे पास formula क्या है, a.b is equal a mod b mod cos, ठीटा का मान की तरह रखेंगे, दोनों सेम डिरेक्शन में है, दोको i इधर था, इधर ही तो i है, दूसरा i इधर है, unit vector के लिए, यह 0 हो गया, इस का मान कितना हो गया, 1, अब unit vector का magnitude कितना होता है, a vector की value दी है i, b vector की value भी दी है i, ठीक है, तो इसका mod निका लिए, कितना mod आएगा इसका, i square, ठीक है, i square आजाएगा, okay, i square कैसे आजाएगा, यह इसका, एक वो दिया होगा है, क्या है यह, इसका गुडांक दिया होगा है, एक, एक का square के लिए, इसका root लगाईगा, एक दोनों one one आ गए, अब यहाँ भी formula में रखो, तो one, one, into one, कितना आएगा, one, a की बराबर कितना है, i dot i, i dot i बराबर कितना, यह कितना दिख रहा है, i square कैसे हो जाएगा, हम dot कर रहे हैं, i square नहीं कर रहे है, i dot i is equal one, ठीक है, अगर ऐसा होता तो a dot b, जो a था, वो a square हो जाए हो जाएगा, ठीक है, a square हो जाएगा, but i dot i नहीं होगा, यह हमें से आद रखी है आप लोग, ठीक है, यह इतना हो गया, ऐसे ही, अगर हमारे पास, दो j के direction के वेक्टर से, यह j, और एक दूसरा j, j और यह j, दोनों unit vector है, दोनों के मैंसे angle कितना है, 0, तो j dot j कितना हो और इसी में एक unit vector k दिया हुआ है, यह कितना हो जाएगा, 1, और i i b1, तो formula हमने क्या बनाया, नया formula हमने scalar vector का यह बनाया, कि i dot i बराबर j dot j, बराबर k dot k is equal 1 होगा, यह तो है न, क्यों हो रहा है 1, आपको पता है, कि i की direction यह है, और दूसरे भी i की direction यही है, दोनों की पीच का angle, 0 degree है, i का magnitude 1 है, और दूसरे i का magnitude 1 है, तो a dot b, i dot i i बराबर, i dot i, ही दो formula हमने, i dot i is equal 1 mod, i mod, i mod, i mod, into cos, छीटा है, तो यहाँ पर किता है, 1 into 1 into 1, cos 0 की value, 1, तो इसकी value कितनी आ जाएगी, 1, ठीक है, तो यह मारा इतना होगया, दूसरा आ जाओ, अगर, i dot j करे, i, j, i dot j किया हमने, तो i dot j, दोने के चाहें, एंगल कितना है, एंगल कितना है, दोनों की बीच का, 90 है ना, तो i का mode कितना होता है, 1, into j का mode, 1, cos 90 की value, 0, तो यह 0, तो i dot j बराबर कितना हो जाएगा, अब देखो, यह हो गया, अब यह हमारा, यह एंगल भी 90 है, और यह एंगल भी 90 है, यह k है, i, j के बीच का एंगल 90, इसलिए 0, j और k के बीच का एंगल 90, इसलिए, j dot k is equal 0, और k dot i is equal 0, ठीक है, इतना क्लिए, अब i dot j बराबर 0 है, इसलिए, j dot i बराबर भी 0 होगा, j dot i is equal 0, तो इसमें direction तो होती नहीं है, तो i dot j is equal 0, j dot i is equal 0, यह सारे क्या बनेंगे 0, ठीक है, इतना क्लिए हो गया ना, अब इसका एक छोड़ा सा example देख लो, a is equal दिया है 2i j plus k, b is equal दिया है i plus j plus k, a dot भी बताइए कैसे निकालेंगे आप, तो a dot b simple तरीका निकालेंगे क्या है, i को i से cross करो, कितना हो जाएगा, i dot i कितना होता है, one, two i plus j plus k, i plus j plus k, इतना हो गया, पहले हमारा जो basic rule है, जिसमें हम गुड़ा करते है, x plus y plus z, x plus y से cross करते हैं, तो फहले x से पुरे में cross करते हैं, फिर y से पुरे में cross करते हैं, ये rule है ना मारा, तो इस rule को छोड़के हम अपना पहले अरा rule लगाते हैं, हमने two i से पूरे में cross किया तो two i into i two i into i यह कितना बनाएगा one अब फिर से आजाओ two i into j zero plus का two i into j यह क्या बनेगा plus two i into k क्या बनेगा zero यह सारे एच जेरो फिर जें टू को फिर जेंट उके जीरो फिर केसे आ ज़ो केंटू आयी ऐसे में इन टू आई के डॉट कि यह बनाया यह बागे दोस हब जीरो तो हम इसका शॉत एंट पर्म किया निगालते हैं शॉत फोर्मनि कालते हैं कि अगर हमें A.B. निकालना है तो हम क्या करेंगे 2 प्लस 1 प्लस 1 कितना आ गया 4 ठीक है 4 और अगर हमें A.B. निकालना तो आपको पता है A.B. is equal 2 square plus 1 square plus 1 square ऐसे B.B. निकालना हुआ तो हमने माल लिया यह आ गया हमारा 2, 5 रूड में ऐसे B. is equal आ गया B. is equal आ गया root 2 मान लो, root 3 आएगा सॉरी, तो A.B. is equal कितना हो गया A.B. cost theta इसकी value कितनी आई है, 4 यह root 5 root 2 into cost theta तो cost theta is equal कितना आएगा 4Y root 10 यह angle कि value हो गया और सॉरी, 6 आ जाएगा यह 6 आ गया यह 12 हो जाएगा ठीक है? बस ऐसे करके मैं A.B. निकालते हैं A x B पर आजाओ तो A x B निकालने के लिए आपके पास क्या होना चीए? A, हम पहले पढ़ चुके हैं यह हमारे पास एक A vector था और यह दूसरा B vector था इसे हमें cross करना है दोलों कि बिच का angle कितना है theta? यह B है, यह A है तो A का हमने component निकाला इस direction में जाएगा दूसरा इस direction में जाएगा इसका नाम क्या रखेंगे? A sin theta ठीक है? अब इसको इसको cross करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? एक दूसरा vector इसकी direction किदर होगी? इधर ठीक है? यह हो गया अगर हम B के component बनाते है तो यह हमारा A था हमने B के component बनाए तो एक इस direction में जाएगा और दूसरा इस direction में जाएगा इसका नाम क्यारकेंगे B sin theta और यह A हमारा और इसको इसको cross करेंगे तो कितना खिदर जाएगा यह vector? इधर जाएगा एक है? वेक्टर को cross करने का rule यही है कि जब तक आपकी बीच का एंगल 90 नहीं होगा तो वेक्टर के बीच का वो cross नहीं हो सकते है यह 90 है ना यह जब तक 90 नहीं हो तब तक cross नहीं हो सकते ठीक है? तो अगर 90 है तो theta की value अगर 0 हो जाएगी यहाँ पे 0 रखो साइंटी टाइक आवान 0 यह कितना हो जाएगा? 0 इसलिए a cross is equal 0 ठीक है? और अगर 90 है 90 देखो यहाँ तो 1 हो जाएगा ठीक है? अब जैसे हमने पहले solve किया था बहुत solve करो i dot जो था हमारा i dot जो i था उसको इस formula में apply करो i इधर लगता है और दूसरा i भी इधर लगता है दोनों पीच का angle कितना हो गया? 0 हुआ तो sign में मान रखो इसका हमारे पास एक vector है a is equal i b is equal i दोनों पीच का angle theta है और theta command 0 है यहाँ 0 रखेंगे पूरा vector 0 हो गया तो i dot i जो पढ़ते थे हम कर क्या रहे है cross तो इसलिए इसका नाम क्या रखा i cross i is equal 0 i cross i is equal 0 ठीक है? उल्टाओगे जस उसका फिर ऐसे ही j cross j k cross के बराबर क्या जाएगा 0 0 बट इसी vector को अगर हम इस cross में लगाते है इस cross में i cross j तो हमारे पास i ये था j ये था i और j इदेखो i इदर जा रहा है j इदर जा रहा है दोनों की बीच का एंगल कितना है? 90 देखो यहाँ पर तो एक cross b बिलेगा हमको तो एक cross b की एक value होती है जो value जाती इधर बट वो direction कि तर लेका आएगा इधर? इसलिए क्या बनाएगा? k जैसे हम लोग वो पढ़ रहे थे अब ये rule पढ़ लीजिए हमारे पास एक surface दी है ये क्या है? i इदर उपर कितर हमने j लिया है ये j हो गया i और j अब ये कहां जा रहा है? बाहर तरफ आ रहा है? जो बाहर डायक्शन है वो क्या एके? ठीक है? means एक अगर circle है इस circle की radius r है इस circle की radius r है और इस circle के आप में fan मान लिया fan fan है ये हमारे पास इसके पास तीन पर है ये एक दो और तीसरा पर ये है ठीक है? ये इसके fan की direction है इधर के तरफ इसकी हवा किदर लगेगी? कैसे बनाएंगे आप? ये इसकी radius है ये इसकी radius है ये इसकी radius है अपने हमने right hand अपना लिया और अपने right hand को किसी एक radius पर set कर दिया आसे करके और इसको ऐसे मोड दिया अब बताओ कहा वाज आएगी? बाहरे ठीक है? इदर घूमेगा तो हवा किदर आएगी? अगर वो ऐसे घूमेगा तो हम क्या करेंगा ऐसे? तो वापीसे जाएगी आज में आ रहा है? तो right hand का और रूप क्या बताता है? अगर ये फैन है या उपर अलग फैन जो घूम रहा है देखो जर उसको उपर जो फैन जो घूम रहा है उसकी डायक्षिन कैसे? ठीक है? तो वो घूमने के लिए हमने उस पर अपने उगली सेट की और उसको घूमाया ये i है हमारा ये j है तो k किदर आ रहा है? k आ रहा है न? तो ये जो k मिलता है ये k है तो ये हमारे इसके रूल के फॉर्मूले है ठीक है? बाकि आप एक रॉस भी नेक्स्ट टुडियो में देख सकते हैं ओके थैंक्यो